सभी को जय जिनेंद्र। अभी की ब्रेकिंग न्यूज़ में हम आपको जो बताने जा रहे हैं वह सुनने लायक नहीं है, लेकिन बताना पड़ता है। एक जैन संत जिनके बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने एक शादीशुदा महिला के साथ दुष्कर्म किया, ऐसा बताया जा रहा है। उसका साक्ष्य भी है, प्रमाण भी आए हैं हमारे पास। जो बताने जा रहे हैं वो सुनिए। एक जैन दिगंबर साधु जिनको आचार्य सुकुमालनन्दी के नाम से जानते हैं, इनके बारे में बताया जा रहा है कि ये जैन संत राजस्थान के HINDON में मोहन नगर में जो उपाश्रय बना है उसमें ये ठहरे हुए थे। और इससे पहले लॉकडाउन के दौरान, लगभग उससे भी पहले जनवरी माह से ये संत जो जैन धर्म का प्रसिद्ध तीर्थ है श्री MAHAVEERJI, ये उसमें ठहरे हुए थे। लेकिन अभी चार पाँच दिन पहले ही ये HINDON सिटी में आए थे। यहाँ पर एक वृद्ध महिला अपनी दो पुत्र वधुओं के साथ इनके पास आती है। जैसा कि हो सकता है कि पहले भी वो आई हो और कोई मंत्रित नारियल देने की बात थी किसी कार्य हेतु। लगभग क्या होता है कि जब आ, कोई कार्य किसी का नहीं बनता तो साधु संतों या ज्योतिषियों के पास आदमी जाता है, तो उस मंत्रित नारियल लेने के लिए वो दोनों आए थे। तो ग्यारह जून दोपहर एक बजे की बात है, जैन मुनि के पास ये सास और दोनों बहू यानी तीन महिला पहुंची और महाराज जी से बात करने के लिए, महाराज जी जैसे ऊपर वाली फ्लोर में थे, रूम में थे, तो दोपहर एक बजे करीब दोनों बहू में से पहले मुनि महाराज ने बड़ी बहू को, नाम जिनके भी जो नाम है वो हम नहीं बोल रहे हैं, आप इस वीडियो में देखेंगे जो एफ I R launch हुई है उसके अंदर वो नाम है, वो आप देख सकते हैं। जो बड़ी बहू को अभिमंत्रित नारियल देने के लिए ऊपर के कमरे में बुलाया। फिर क्या था, कमरे की अंदर से कुंडी लगाई और धीरे धीरे बातों करने के बहाने उस बड़ी बहू के शरीर के अंगों से छेड़छाड़ करने लगे। अब उक्त महिला को मुनि महाराज की नीयत सही नहीं लगी तो वो हड़बड़ाहट में दस पाँच मिनट में ही वो नीचे आ गई। लेकिन जैसी वो नीचे आई तुरंत छोटी बहू यानी कि जो उसकी देवरानी कह सकते हैं, वो महिला महाराज जी के पास अभिमंत्रित नारियल लेने के लिए चली गई।
उसको जैसे ही वो कमरे गई, मुनि महाराज ने उसमें उसको जाते ही कमरे की कुंडी लगा ली और बातें शुरू कर दी और मंत्र देने की बात शुरू कर दी। और उसके बाद उसको किसी काम के लिए फोर्स किया तो उन्हें नहीं एग्री की होगी शायद, हो सकता है कि लोग उसको डराया या धमकाया और कुछ अनिष्ट, भयंकर अनिष्ट होने के बाद धमकी देकर उस महिला के साथ BALATKAR किया, ऐसा उस महिला ने बताया। और जब आधा घंटे से भी ज़्यादा हो गया तो महिला की सास और जो जेठानी जो नीचे इंतज़ार कर रही थी उन्हें शक हुआ। तब उन्होंने दरवाज़ा खुलवाया तो उक्त महिला की हालत खराब थी। वह दोनों को देखकर रोने लगी और रोते रोते उसने जो बात बताई उन दोनों महिलाओं के पैर के नीचे ज़मीन खिसक गई। उसने कहा कि इस संत ने अनिष्ट होने की धमकी देकर मैं घबरा गई थी और मेरे साथ दुराचार किया। इस कारण तीनों महिला, महाराज ने उसका उसकी बात को इनकार किया तो तीनों महिला डर कर सहम कर सीधे अपने घर आ गई। तो वहाँ पर अपने बेटों को बुलाया और माँ ने जो जिनकी बहुएं साथ गई थी उनके पतियों को यानी कि अपने दोनों बेटों को ये बात बताई। तो बेटों ने कुछ लोग समाज के इकट्ठा हुए और जैन मुनि को कपड़े पहनाने की बात हुई, लेकिन संत ने कपड़े पहनने से इनकार किया। वे अपनी बात पे अड़ा रहा कि मैंने ये कुकर्म नहीं किया। तब महिला के पति ने वहाँ के नई मंडी जो थाना है HINDON का, वहाँ पर अपनी लिखित शिकायत यानी कि एफ I R दर्ज की। मित्रों, मैं बता दूं कि ये वही आचार्य जैन मुनि सुकुमालनन्दी हैं जिनका दो तीन साल पहले भी वीडियो वायरल हुआ था और जब भी इनकी वहाँ पर कपड़े पहनाने की बात हुई थी। दिगंबर संत, अब क्या होता है कि जैन समाज या किसी भी समाज में दो तरह के लोग होते हैं। एक वो जिनकी आंखों पर विश्वास व श्रद्धा की पट्टी बंधी होती है और दूसरे जो गलत कार्य करने के विरोध में खड़े होते हैं। अधिकतर ऐसे मामलों में जो संत विश्वासी भक्तों की आड़ में निकलकर पाक साफ हो जाता है और वो चला जाता है। पिछले दो तीन सालों में जैन समाज में कई संतों के बारे में वीडियो आई, लेकिन एक दो को छोड़कर बाकी सब बचकर निकल गए। कौन जिम्मेदार है इसका? ये एक दो संतों ने पूरी जैन समाज, जैन संतों के पूरा जो है प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया है। आचार्य जिस देश में, जिस धर्म में आचार्य VIDHYA SAgar, आचार्य शिवमुनि, महाश्रम आचार्य श्री MAHASHRAMANJI जैसे संत हों, उनकी दिनचर्या और धर्म का पालन देखने दूर दूर से लोग जाते हों, ऐसे में सुकुमालनन्दी जैसे संत क्या समाज को एक आयाम दे पाएंगे? समाज का नाम गंदा ही करेंगे। जिस तरह से कहा जाता है कि एक मछली सारे तालाब को गंदा कर देती है, वही काम सुकुमालनन्दी जैसे संत कर रहे हैं। लगभग ये संत, मैं आपको बता दूं, राजस्थान में ही रहते हैं, इधर से उधर विचरण करते हैं और राजस्थान का एक हिस्सा कुछ इनका बड़ा समर्थक भी है। अब उन समर्थकों को भी समझना होगा कि गलत तो गलत कहना होगा। एक मछली अभी बता रहा था मैं तालाब को गंदा करती है, इसी प्रकार इस तरह के संत संपूर्ण जैन संतों के लिए जहर बन जाते हैं, नासूर बन जाते हैं। सुकुमालनन्दी के बारे में बता दूं, ये प्रसिद्धि के बहुत शौकीन हैं। उनका फेसबुक अकाउंट भी है, आप चेक कर सकते हैं और अनेक चैनलों में उनके प्रवचन व कार्यक्रम का प्रसारण भी ये करवाते रहते हैं। अभी तीन सालों से लगभग जैन धर्म का प्रथम जैन चैनल पारस चैनल, जब पता चला उनको कि इनके बारे में वीडियो वायरल हुई है और ये गड़बड़ संत हैं, तो उन्होंने बैन लगा दिया, यानी इनके प्रसारण पर रोक लगा दी थी, जो आज तक खूब लोगों ने, इनके समर्थकों ने फोर्स भी किया, कॉल भी आई, लेकिन उन्होंने एक भी कार्यक्रम इन्होंने नहीं चलाया। पैसे देकर भी कार्यक्रम चला सकते थे, लेकिन नहीं चलाया कि गलत को गलत कहना ही जीवन है। एक और बात कि जो वीडियो वायरल हुई थी उसमें इन्होंने स्वीकार भी किया था कि इन गलत कार्य किया है, लेकिन क्या करें, विचित्र स्थिति है दोस्तों, विचित्र कि धर्म को इस इन जैसे संत, इन जैसे मानव, इन जैसे पुरुष लगभग जो है एक ऐसे कगार पे खड़ा कर देते जहां ये सोचनीय प्रश्न हो जाता है किस पे विश्वास करे किस पे ना करे। शुरू से ही आपको पता है कि जैन धर्म और जैन संत एक त्याग की महिमा, एक त्याग को प्रदर्शित करते रहे हैं और ऐसा नहीं है कि मानते हैं कि एक आध संत ये गड़बड़ हो सकते हैं, लेकिन विशाल जो महिमा है, आज कोरोना के रूप में अगर हम बात करें तो आज वही त्याग की महिमा नज़र आ रही है, वही सब चीज़ फॉलो किया जा रहा है। मुंह पर पट्टी बांधना, आज कोरोना में के टाइम में क्या चल रहा है, मुंह पर पट्टी बांधना, घर के बाहर जूते चप्पल निकालना या घर हाथ पैर धो के घर में प्रवेश करना, बैठकर खाना, योगा करना, काढ़ा पीना, शुद्ध जल छानकर पीना, ये सब चीज़ें आज क्या है, एक जैन धर्म को एक बहुत बड़ा आयाम स्थापित कर रही है। लेकिन इन जैसे संत, आप समझदार हैं दोस्तों, कहना कुछ नहीं है, कहने को बहुत कुछ है, लेकिन समझना होगा पूरी जैन समाज को कि ये क्या हो रहा है। ठीक है, संत ने कहा कि मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा और महिला ने कहा कि मेरे साथ BALATKAR किया। अब प्रश्न ये होता है कि कुछ तो हुआ है। ऐसे भी कोई महिला किसी पे ऐसे, वो भी जैन महिला कोई ऐसे किसी पे इल्ज़ाम नहीं लगाती जो करने आई थी, वो संत से किसी शंका का समाधान करने आई थी। अब ऐसा तो नहीं है कि दोनों ने लगाया, एक ने लगाया, एक महिला ने उन पर इल्ज़ाम लगाया। तो सोचनीय प्रश्न है मित्रों, सोचिएगा जरूर इसमें कि वैसे प्राय ये कहा जाता है कि इस तरह की न्यूज़ को फैलाना नहीं चाहिए, लेकिन हमारा विचार दूसरा है। अगर फैलाएंगे तो दूसरे संत नहीं फैलाओगे, दबा दिए जाओगे, तो जो इस तरह के कुछ लोग और भी हो सकते हैं। कुछ लोग संत की आड़ में जो वस्त्र धारण किए हुए हैं, संतों का चोला धारण किए हुए हैं, वो भी ऐसा काम कर सकते हैं। तो लेकिन कड़ी से कड़ी सजा हो, अगर ये सच है, अगर ये बात सच है, इनको कड़ी कड़ी सजा हो, ताकि जैन धर्म, जैन संतों पर कोई आंच ना आ सके। आज देखिए ये विषय है कि यह न्यूज़ मशहूर न्यूज़ पत्रिका जो कि राजस्थान पत्रिका है, उसकी कटिंग भी आप इसमें वीडियो में देख रहे हैं, उसमें प्रिंट हुआ है। एक ZEE राजस्थान जो है ट्विटर पे, उस पर सब जगह ये फैल गया है। और और हम जो प्रूफ के साथ ये न्यूज़ पेश कर रहे हैं कि जो एफ I R की कॉपी है वो भी इस वीडियो में आपको दिखाई देगी, जो कि उक्त महिला के पति ने थाने में कराई है। अभी तक जानकारी के अनुसार पुलिस ने जैन संत को वो ले गए हैं। अब आगे क्या हुआ, कैसी न्यूज़ होगी, क्या होगा, उसके बारे में आप हमारा चैनल देखते रहिए और इसको सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। जय जिनेंद्र।